36 गड़ के दुर्ग भिलाई में पुलिस नशे के तसकरों पर शिकंजा कसे हुए है पुलिस अभियान चला कर आरोपियों को काबू कर रही है अवैद मादक पदार्थों के व्यापारियों पर लगाम लगाने के लिए लगातार अभियान चला कर कारिवाई की गई है सुचना के आधार पर आरोपि एजाज एहमद 29 साल को नशीली दवाई विक्रे करते हुए पकड़ा गया आरोपि के पास से 136 सी 3 एक्स कॉरेक्स कफ सिरफ बरामद हुई जिसकी कीमत 2400 है एवं नगदी 2050 जब्द की गई इसी प्रकार थाना दुर्ग शेत्र के अंतरगत सूचना मिली कि आरोपि मनीश वर्मा अपने घर के सामने नशीली दवाईयां बेच रहा है जिसको ततकाल घहरा बंदी कर पकड़ा गया आरोपि के कबजे से 46 नग रेक्समा सिरफ बरामद हुई जिसकी कीमत 5220 रुपए है इसी कड़ी में थाना नेवई के अंतरगत अनिल सिंग को क्रितिका मेडिकल में प्रतिबंदित मादकोशदी विक्रय करते हुए पकड़ा गया आरोपि के कबजे से प्रतिबंदित नशीली दवाई कोडीन युक्त सिरफ पकड़ी गई है संपूर्ण का रिवाई में मुखे रूप से नेवई थाना प्रभारी भावेश साव उपनिरिक्षक नरेश सर्वा चोकी प्रभारी पदमनापूर पवन देवांगन वे भूवनेश्वर यादव की महतपूर भूमिका रही दुर्ग भिलाई से राजंद्र गाडे वसुनील सोनी की रिपोर्ट कि इस से 136 बोटल टस्कौरेक्ष कफ सिरफ मिला है इसी अनुक्रम में दूसरा रेड वह नगत शेत्र में किया गया है वहां से भी दवाईयां और कफिरफ मिला है तीसरी रेड की कारवाई दिवाई थाना शेत्र में की गई वहां से भी लगभग सौनग सब्सक्राइब और अलग अलग प्रकार के टैबलेट्स मिले हैं तीनों मिला करके लगभग दोसौ बहुतरल कफिरफ और लगभग साड़े चालाजार के आसपास टैबलेट्स वो जब्त किये गए हैं और यह पूरी कावाई जो है लगातार आगे भी जारे रहे हैं अभी निन से पूछताच की जा रही है और हमारा प्रYAS है कि यह जहां से लेकते हैं और किस प्रकार से लेकते आते हैं उस संब्द में भी हम पतासाजी कर रहे हैं और अगर लिंक पे लरें घुंशे रागे भी पढरे है कुर तरह कि जो कि नचे नहां कर पाने कि लिए बैल आइ वाल्जार बिल्टेटलों इवाय प्रिंट हो ज्योटी गार्डन वोल्ड गार्स चेतरेंगे, फ्रप्राल लुटूरी आटीन, प्रफ्रेटला अप्रफ़ परफ्रेट वेडियों फे लाइटने J.B.D. Banquets Enterprise